मैं जब भी ashok khemka के बारे में पढ़ता हूँ तो मुझे सचिन तेंदुलकर का क्रिकेट का कैरियर याद आ जाता है और मैं कभी-कभी सोचने लगता हूँ कि इतने रिकॉर्ड तो सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट में नहीं तोड़े हैं जितने ashok khemka ने अपने ट्रांसफ़र करवाकर तोड़ दिए हैं। और अपने ट्रांसफ़र करवाने की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि आप देखिए कि ये व्यक्ति कभी भी अपनी ईमानदारी के साथ समझौता नहीं करता है और कभी भी नेताओं के दबाव में नहीं आता है, कभी भी नेताओं के साथ भ्रष्टाचार में शामिल नहीं होता है। और इसी ईमानदारी का उन्हें आप देखिए कि एक तरह से इनाम कह लीजिए आप लोग कि ट्रांसफ़र के रूप में मिलता है। और आप देखिए तरह-तरह की समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, कई आरोप आप पर लगते हैं जब आप लोग ईमानदारी के रास्ते पर चल रहे होते हैं। और कहते हैं ना कि ईमानदारी की परीक्षा बहुत कठिन होती है और इसीलिए अधिकतर लोग, अधिकतर लोग ईमानदारी से समझौता कर लेते हैं और झुक जाते हैं। और एक अधिकारी की अलग ही बात होती है और जब उसके साथ परिवार जुड़ जाता है। अब आप सोचिए कि आप कहीं अधिकारी हैं और आपके बीवी बच्चे हैं और आप देखिए कि आपके बच्चे वहाँ एडमिशन ले चुके हैं, पढ़ रहे हैं, और आप सोच आपको खबर मिले कि छः महीने के अंदर आपका ट्रांसफ़र कहीं और हो गया, तो आप सभी जानते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने में, बच्चों को साथ ले जाकर वहाँ रखने में बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और मुझे लगता है कि देश में अगर किसी भी व्यक्ति से आप लोग ashok khemka के बारे में पूछें ना, तो सभी लोगों के मन में एक ईमानदार अफसर के यानी कि ईमानदार अधिकारी के रूप में इनकी छवि बनी हुई है। अभी हाल ही में इन पर एक भ्रष्टाचार का आरोप लगा है, आरोप लगा है, अभी आरोप सिद्ध भी होना होता है और ये जांच के बाद मालूम चलेगा कि आखिर इसमें भ्रष्टाचार में शामिल थे ashok khemka या नहीं थे, या कोई साजिश है। लेकिन मुझे इतना यकीन है कि अगर आप लोग हमारे देश के जो भी विद्वान हैं, बुद्धिमान हैं, अगर आप लोग उनसे पूछें तो वो एक तरह से नकार देंगे कि ashok khemka कोई भ्रष्टाचार नहीं कर सकते हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और इनकी शिक्षा किस तरह से रही है, इनका जन्म कहाँ हुआ है, कितने बार इन्होंने ट्रांसफ़र का सामना करना पड़ा इन्हें, इन्हें मौत की धमकी भी मिल चुकी थी, आप समझ रहे हैं, तब भी इन्होंने ईमानदारी से कोई समझौता नहीं किया हुआ है। इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिले हुए। आपकी स्क्रीन के सामने ashok khemka की पिक्चर भी आप लोगों को दिख रही होगी।
और सिविल सर्विस की तैयारी करने, स्टेट पीसीएस की तैयारी करने वाले अगर बच्चों से पूछा जाए कि आप लोग किसकी तरह बनना चाहते हो, तो उन सभी के चेहरे, उन सभी का जवाब एक ही होता है कि अशोक खेमका ईमानदार अफसर की तरह। अशोक खेमका का जन्म 30 अप्रैल 1965 को होता है और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में इनका जन्म होता है। अगर पश्चिम बंगाल को आप लोग मैप में देखना चाहें तो आपको ये भारत है हमारा प्यारा, इसमें पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। इससे हुए लगे राज्य की बात करें तो उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और असम, पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से, भूटान से और आप देखेंगे कि आपकी बांग्लादेश से लगती है, तीन देशों से लगती है इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा। और इनका पूरा नाम है डॉक्टर अशोक खेमका और यह जाति से मारवाड़ी हैं और यह एक मध्यम वर्गीय परिवार से बिलोंग करते हैं और इनके पिता क्लर्क के तौर पर काम करते थे और इनकी माताजी हाउस वाइफ थी, यानी कि घर का काम करती थी अपने। और इनकी कोलकाता से कोलकाता से शुरुआती पढ़ाई होती है। उसके बाद खेमका ने आईआईटी खड़गपुर से ग्रेजुएशन किया, यानी कि डिग्री की। और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में आईआईटी करना बहुत बड़ी बात होती है। इसके बाद उन्होंने मुंबई की Tata Tata institute of fundamental research से कंप्यूटर साइंस में पीएचडी की और उन्होंने एमबीए भी की डिग्री भी हासिल की हुई है, तो काफ़ी पढ़े लिखे भी हैं। और अशोक खेमका का विवाह jyoti khemka के साथ हुआ, यानी कि इनकी पत्नी का नाम jyoti khemka है। और इनके दो लड़के हैं, एक का नाम गणेश है, दूसरे का नाम श्रीनाथ है। और ये उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं और उनके द्वारा विभागों में भ्रष्टाचार उजागर किए जाने के बाद वह बार बार हरियाणा के अपने गृह कैडर में विभिन्न राज्य सरकारों द्वारा स्थानांतरित किए गए हैं। और आप देखेंगे कि उनतीस उनतीस तीस साल की कैरियर में इन्होंने आप देखिए कि तिरपन बार से अधिक ट्रांसफर हुआ है इनका, आप समझ रहे हैं। और बंसीलाल के नेतृत्व वाली हरियाणा विकास पार्टी की सरकार के दौरान डॉक्टर खेमका का कई बार तबादले हुए हैं। ओम प्रकाश चौटाला के नेतृत्व वाली इनेलो की सरकार के दौरान डॉक्टर खेमका का पाँच साल में नौ बार तबादला हुआ और निदेशक के रूप में श्रम एवं रोजगार रोजगार एवं प्रशिक्षण विभाग में पंद्रह महीनों का कार्यकाल पूरा किया, जो कि इनके पूरे जीवन काल यानी कि जब से इन्होंने सर्विस की शुरू की हुई है इक्कीस वर्षों के दौरान अपने सबसे लंबा समय इनका रहा है। उस समय भूपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व वाली कांग्रेस की सरकार के दौरान डॉक्टर खेमका का कई बार तबादले हुए हैं। हर बार ले खेमका ने अपने तबादले को लेकर मीडिया में सरकार के प्रति नाराजगी भी जाहिर की है। और आप देखेंगे कि अशोक जो मनोहर लाल खट्टर हैं, एक इनके नेतृत्व वाली भारतीय भारतीय जनता पार्टी की सरकार के दौरान डॉक्टर खेमका का मई खेमका का मई का खेमका का कई बार तबादला हुआ है। और आप देखेंगे कि भाजपा सरकार के शासनकाल में भी इन्हें छः से सात बार तबादला का सामना करना पड़ा। और एक बात और आपको बता दूं, यानी कि सीधा सा इसका निष्कर्ष यही निकलता है कि सरकार किसी की भी रहे, कांग्रेस की रहे या बीजेपी की रहे या किसी और पार्टी की रहे, इन्हों इनकी किसी भी पार्टी से कोई समझौता नहीं होता है। और इसीलिए आप देखते हैं कि कई अधिकारी हो सकता है कि कांग्रेस सरकार के बहुत चाहते हों, बीजेपी के चाहते हों, दूसरी पार्टियों के चाहते हों, लेकिन ये किसी भी पार्टी के चाहते नहीं हैं, क्योंकि ये समझौता ही नहीं करते हैं। मौत की भी धमकी भी मिली हुई थी इन्हें। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा और रियल एस्टेट कंपनी डीएलएफ के बीच संदिग्ध भूमि सौदों पर राज्य सरकार कार्रवाई करने वाले श्री खेमका को मौत की धमकी तक प्राप्त हुई। यह शिकायत एच एस डी सी मुख्य प्रबंधक के आर शर्मा ने पंचकुला पंचकुला पुलिस के पास दर्ज कराई थी। आप सभी जानते हैं सोनिया गांधी की जो बेटी है ना, प्रियंका गांधी, इनके पति हैं रॉबर्ट वाड्रा। और आपको बता दूं, साइकिल और पैदल जाते थे सचिवालय। सबसे पहली बार हरियाणा के चौटाला सरकार के कार्यकाल के समय सीएमए सीएमओ द्वारा जारी की गई एक कथित नोट को लेकर चर्चा में आए थे। और इसके बाद आप देखेंगे तत्कालीन सरकार ने ashok khemka से कार वापस ले ली थी और खेमका पैदल या साइकिल पर चलकर चलाकर सचिवालय जाने लगे थे। और उस समय यह मामला काफ़ी टाइम तक मीडिया की सुर्खियों में रहा और ऐसे चर्चा में आए थे खेमका पहली बार। आप समझ रहे हैं। 12 अक्टूबर 2012 को ashok khemka उस समय सबसे ज़्यादा सुर्खियों में आए जब उन्होंने कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी के दामाद यानी कि रॉबर्ट वाड्रा और डीएलएफ के बीच जमीन को लेकर हुई डील की म्यूटेशन रद्द कर दी थी। और फिर आप देखेंगे उस समय खेमका चकबंदी महानिदेशक के पोस्ट पर काम कर रहे थे। हरियाणा में कांग्रेस की सरकार ने इस मामले के बाद खेमका का ट्रांसफर हरियाणा बीज विकास निगम के महानिदेशक पद पर कर दिया था। और फिर आप देखेंगे नहीं माने थे सीएम का आदेश। आज के अधिकारियों से बात करके देख लीजिए आप लोग, बहुत ही कम आपको देखने को मिलेंगे, वरना आप देखिए वो अपनी ईमानदारी का हथियार डाल देते हैं और बेईमानी आपके ये भ्रष्टाचार में शामिल हो जाते हैं। और इसीलिए तो आप देखते हैं बड़े-बड़े बंगले मिलते हैं उनको, बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ मिलती हैं, लेकिन अगर जो ईमानदारी के रास्ते पर चलता है उन्हें आप देखते हैं कि बहुत सारी समस्याएं मिलती हैं। तो इन्होंने एक सीएम का आदेश नहीं माना था। आप समझ सकते हैं कि इस तरह के अधिकारी भी हमारे देश ने देखे हैं और देख रहे हैं। अपनी ईमानदारी के लिए फेमस खेमका ने कई बार उनके सीनियर अधिकारी भी उनके कई उनसे कई बार राय लेते थे। और 2004 में जब सरकार ने कई टीचर्स का सत्य के बीच में ही ट्रांसफ़र किया तो उन्होंने तत्कालीन सीएम ओम प्रकाश चौटाला तक का आदेश मानने से इनकार कर दिया था। और रॉबर्ट वाड्रा विवाद के दौरान एक इंटरव्यू में उन्होंने बार-बार ट्रांसफ़र पर अफसोस जताया था।
और उन्होंने कहा था कि सरकार किसी भी पार्टी की रही हो, मुझे हर बार अपनी ईमानदारी की सजा भुगतनी पड़ी, क्योंकि मैं लगातार घपलों और घोटालों का पर्दाफाश करता रहा हूं। और पुरस्कार के बाद अगर देखें तो भ्रष्टाचार के खिलाफ धर्म युद्ध के लिए 2011 में एस आर जिंदल पुरस्कार से भी इन्हें सम्मानित किया गया। उच्च पदों पर भ्रष्टाचार को उजागर करने में उनके निडर प्रयासों के लिए श्री संजीव चतुर्वेदी चतुर्वेदी के साथ 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार भी मिला है इन्हें। और इनकी एक पुस्तक भी आई हुई है, जो भी ईमानदार और निष्कपट लोग होते हैं उनके साहस को सदैव सहा, से सहारा जाता है। और इसके चलते ashok khemka द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों के लिए एक पुस्तक भी लिखी गई है, जिसका नाम है just transferred the untold story of Ashok Khemka Khema. इस पुस्तक निर्माण का पूरा श्रेय नमता भवदीप को दिया जाता है। उन्होंने एक आईएएस अधिकारी के काम को सराहा है। और एक बात और बता दूं, हो सकता है कि इन्हें अपनी ईमानदारी का पुरस्कार अभी ना दिया जा रहा हो, लेकिन आने वाले इतिहास में आप लोग देखेंगे कि बड़ा अच्छी तरह से इनका ईमानदारी हो, फिर चाहे इनके भ्रष्टाचार की हो, एक ईमानदारी आप सोचिए कि उस कर उस समय निष्कर्ष पर निकला जाएगा, मूल्यांकन होगा उस समय। क्योंकि आप सभी लोगों ने इतिहास पढ़ा होगा, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, सिंधिया घराने के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा। आप आज आप लोग इतिहास की पुस्तक उठा के देखिए, आप लोग रानी लक्ष्मीबाई को पूजा करते हैं, सम्मान देते हैं, वहीं सिंधिया घराने को आपने देखा है किस किस तरह के शब्दों का उल्लेख किया गया है पुस्तकों में, गद्दार तक शब्द लिख दिए गए हैं। और आप लोग भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु के बारे में भी पढ़े होंगे। आप सभी जानते हैं कि उस समय इन्हें आतंकवादी की संज्ञा दी गई थी, आप कहिए एक तरह से देशद्रोही भी कहा जाता था, क्योंकि अंग्रेजों के सामने उन्होंने घुटने नहीं टेके थे। और आज आप देखिए कि हम लोग उनका सम्मान करते हैं। तो यही रहता है इतिहास में, जरूर मूल्यांकन होता है, निष्पक्ष होता है वह। इन पर विवाद की बात करें तो भ्रष्टाचार के खिलाफ मुखर रहे हरियाणा के चर्चित आईएएस अधिकारी ashok khemka खुद भ्रष्टाचार के आरोप में घिर गए हैं। खेमका के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप में पंचकूला के सेक्टर 5 थाने में एफआईआर दर्ज करने के आदेश जारी किए गए हैं। ashok khemka पर आरोप है कि वर्ष 2010 में हरियाणा वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन के एमडी पद पर रहते हुए प्रथम श्रेणी के दो अधिकारियों की गलत ढंग से पैसे लेकर नियुक्तियां की गईं। यह दोनों अधिकारी मैनेजर रैंक के हैं। और आप सोचिए 2010 का ये मामला है और ये साल कितना हो गया, 2022 होने जा रहा है। तो आप समझिए कि क्या हाल है। और तब से मुझे लगता है कि ये इस भ्रष्टाचार अभी जिसने उजागर किया है वो शायद सो रहा होगा।
तो खैर जांच होने दीजिए, उसके बाद ही मालूम चलेगा कि हकीकत क्या थी और क्या नहीं थी। फिलहाल ashok khemka की यही कहानी है। और एक उत्तर प्रदेश में और आईपीएस अधिकारी हैं, आपने देखा है कि उन्होंने भी ईमानदारी के साथ कभी समझौता नहीं किया है। उत्तर प्रदेश में सरकार किसी की भी रही हो, वो हमेशा सरकारों से लड़ते रहे हैं, ईमानदारी से काम करते रहे हैं, लेकिन उन्हें भी ईमानदारी का क्या इनाम मिला है आप सभी लोगों को बताइए कौन है वो। और आप देखिए उनके परिवार को किस तरह से बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा, उन्हें उठा के जेल में डाल दिया गया। खैर क्या बोल सकते हैं। और इसी से मुझे लगता है कि जो ईमानदार बच्चे होते हैं, जो ईमानदारी की बात करते हैं, उनका बहुत सारे बच्चों का मनोबल टूट जाता है कि यही अगर करना है तो आप देखिए कि आंखें थोड़ी फोड़ेगा कोई, इतना मेहनत थोड़ी करेगा। और आप देखिए भ्रष्टाचार से भी सब कुछ किया जा सकता है। खैर अपना अपना ईमान है, अपनी अपनी सोच है। आप लोग एंजॉय करते रहिए, पढ़ते रहिए, सोचते रहिए।